ये देखिए गाइस, ये खाना मांग रही है मुझसे। ये देखिए गाइस, इतनी बड़ी मधुमक्खी जो है मेरे आम के पेड़ पर। Hello everyone, welcome back my new vlog. अभी सुबह के पाँच बज रहे हैं और मैं जस्ट अभी सो कर के उठा हूँ और मैं अपने फुलवारी की तरफ अभी टहलने के लिए निकला हूँ। गाइस अभी आम का सीज़न है और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ आम। ये देखिए गाइस, कितने सामने सामने जो आम आपको दिखाई देते होंगे मेरे पीछे। गाइस कितने सामने सामने आम है और इस बार जो है आम का सीज़न बहुत ही ज़्यादा आम आया हुआ है। ये जो आम आपको नज़र आ रहा है ये दलमा आम है और मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर बहुत सामने सामने आम फले हुए हैं गाइस। और ये जो आम आपको नज़र आ रहे होंगे ये बेलवा आम है। ये हमारे तरफ इसको बेलवा आम बोलते हैं और दशहरी आम भी शायद बोलते हैं। यहाँ पे देखिए गाइस बहुत ज़्यादा फला हुआ है। ये देखिए गाइस, ये मालदह आम है और बहुत सारे फले हुए हैं गाइस नीचे नीचे। ये देखिए गाइस, ये सब मालदह आम है। तो गाइस अभी मैं अपने छत के ऊपर आया हूँ और मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ गाइस। ये देखिए गाइस, ये देखिए गाइस, ये मेरे आम का पेड़ है और ये देखिए गाइस यहाँ पे क्या लगा हुआ है गाइस। ये देखिए गाइस, ये देखिए इतनी बड़ी मधुमक्खी जो है मेरे आम के पेड़ पर आए हुए हैं। तो गाइस अभी मैं अपने घर पे हूँ और आपको मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ गाइस, आइए इधर। ये देखिए गाइस क्या है मेरे पास, चीची। अरे भाई ये देखिए गाइस, ये खाना मांग रही है मुझसे। गाइस इसका कहानी ये है कि मेरे जो मेरे जो घर के पीछे एक पेड़ था बहुत बड़ा, तो वो किसी कारण से वो कट गया पेड़। तो उसी पेड़ के ऊपर जो ये चिड़िया का घोंसला था, तो वो पेड़ गिरने के बाद वो घोंसला पूरा टूट गया और ये बच्चा काफ़ी छोटा था, यानी इतना छोटा था कि इसका जो बदन पे बाल भी नहीं आया था। तो लगभग ये आठ नौ दिन से हम इसका देखभाल कर रहे हैं और ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। तो इसको अभी हम यहाँ से निकालते हैं पिंजरे से। ये देखिए गाइस, ये खाना मांग रही है मुझसे, <laughs> खाना मांग रही है। खाना कहाँ है इसका? तो गाइस इसे मैं चावल खिलाता हूँ। इसकी माँ क्या खिलाती थी ये पता नहीं है, तो मैं इसे चावल खिलाता हूँ। गाइस ये जब हमें मिला था तो इसके बदन पे एक भी बाल नहीं थे और ये काफ़ी छोटा था। अभी ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। लगभग आठ नौ दिन से ये अभी मैं इसे पाल रहा हूँ और ये काफ़ी ज़्यादा अभी बड़ा हो गया है। तो गाइस आज का ब्लॉग बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा छोटा सा ब्लॉग ज़रूर पसंद आया होगा। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।